Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं class 11th biology chapter number 9 biomolecules के NTA abhyas के MCQs। इस चैप्टर के अंदर हम टोटल 30 क्वेश्चन जो वो डिस्कस करने वाले हैं। आप इस वीडियो के लास्ट में आप में बताना कि आपके 30 में से कितने क्वेश्चन जो वो करेक्ट होते हैं। अगर आपने इससे पहले वाले चैप्टर्स नहीं देखे तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जहाँ पे इससे वाले सभी चैप्टर हम NTA abhyas के कंप्लीट करवा चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे बायोमोलिक्यूल के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से आपको बता दूं कि इस चैप्टर में जो वो Chemistry का बायोमोलिक्यूल भी इंक्लूड किया गया है कुछ हद तक। तो स्टार्ट करते हैं। The enormous diversity of the protein molecule is due to mainly the diversity of, यानी जो प्रोटीन मॉलिक्यूल होता है उसके अंदर हमें अलग अलग टाइप की डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। तो वो मेनली किसकी डाइवर्सिटी की वजह से देखने को मिलती है, यानी किसके अंदर इतनी ज़्यादा अलग अलग प्रकार की वैरायटी होती है जिसकी वजह से देखने को मिलता है प्रोटीन के अंदर। ऑप्शन दिया गया amino group on the amino acid, second दिया गया R group on the amino acid, C दिया गया amino acid sequence within the protein molecule, या फिर ऑप्शन डी है पेप्टाइड बॉन्ड्स। सबसे पहले बात करते हैं कि जो प्रोटीन मॉलिक्यूल्स होता है वो बनता किससे है, वो बनता है आपके अमीनो एसिड से मिलकर। अब अमीनो एसिड के अंदर भी अलग अलग टाइप के ग्रुप होते हैं, तो वहाँ पर जो अमीनो एसिड के अंदर अगर डाइवर्सिटी आती है वो डाइवर्सिटी का रीजन होता है आर ग्रुप। अब ये याद रखना, यहाँ पर हमसे प्रोटीन पूछा है, अमीनो एसिड नहीं पूछा है। मैं आपको बता रहा हूँ, अगर यहाँ पर ये होता diversity of the amino acid molecule is mainly due to, तो यहाँ पर आर ग्रुप वाला ऑप्शन आता। बट हमसे पूछा गया कि प्रोटीन के अंदर जो डाइवर्सिटी आती है वो किसकी वजह से आती है। तो एक्चुअल में 20 डिफरेंट टाइप के अमीनो एसिड होते हैं और उनका अलग अलग जो अरेंजमेंट होता है, सीक्वेंस होता है, उसकी वजह से जो प्रोटीन मॉलिक्यूल के अंदर अलग अलग टाइप की डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। तो यहाँ पे हमारा आंसर आएगा option C, that the amino acid sequence within the protein molecule की वजह से जो वो प्रोटीन के अंदर डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है डैश, यानी फिल इन द ब्लैंक्स पूछा है। फिल इन द ब्लैंक्स में dash are the organic compound. सबसे बोला बोला गया कि यहाँ पे एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है and are distinguished from other cofactor in a way that they are tightly bound to the apoenzyme. यानी एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो अदर जो कोफैक्टर एंजाइम के उनसे इस तरह से डिफरेंट है कि वो जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो टाइटली बाउंड होता है एपो एंजाइम से। तो कौन से ऐसा यहाँ पर जो है वो आपका कोफैक्टर आएगा, prosthetic group, coenzyme, metal ion या फिर जाइगोजिन। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर आएगा वो आएगा प्रोस्थेटिक ग्रुप। प्रोस्थेटिक ग्रुप जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है टाइटली बाउंड होता है एपोएंजाइम से। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो 3 है वहां पे बोला गया which of the following is a correct sequence for the appearance of a compound in a cell. यानी किसी भी जो सेल्स है उसके अंदर किस टाइप में अपीयरेंस होगी कंपाउंड की, उसका करेक्ट सीक्वेंस बताना है। फर्स्ट दिया गया amino acid, protein and then enzyme. Second दिया गया protein, enzyme and amino acid. C दिया गया disaccharide, monosaccharide, polysaccharide and D दिया गया मोनोसेक्राइड, स्टार्च एंड सुक्रोज।
अब यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं मोनोसेक्राइड, स्टार्च और सुक्रोज, ऑप्शन डी से स्टार्ट करते हैं। तो मोनोसेक्राइड जो स्टार्च होता है वो आपका पॉलीसेक्राइड होता है एंड जो सुक्रोज होता है वो आपका डाइसेक्राइड होता है। तो पहले मोनोसेक्राइड के बाद में जो है वो आपका डाइसेक्राइड आना था, देन आपका पॉलीसेक्राइड आना था, ये सीक्वेंस गलत है। ऐसा यहाँ पे किया गया, पहले डाइसेक्राइड और फिर मोनोसेक्राइड लिखा गया, यानी रिवर्स लिखा गया, पहले मोनो फिर डाई फिर ये, तो फिर ये गलत हो गया। फिर लिखा गया प्रोटीन, एंजाइम और अमीनो एसिड, तो अमीनो एसिड से प्रोटीन बनते हैं, नोट है प्रोटीन जो वो वहाँ पे ऐसा हो गया, ऐसा भी नहीं है। तो अमीनो एसिड फिर उसके बाद प्रोटीन बनेंगे, फिर प्रोटीन से एंजाइम बनाते हैं, तो ये जो सीक्वेंस है वो बिल्कुल करेक्ट है, तुम्हारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ है, the concept that explain how the large quantity of substrate is acted upon by a small concentration enzyme is, यानी कौन सा ऐसा कंसेप्ट है जो ये एक्सप्लेन करता है कि अगर बहुत लार्ज क्वांटिटी के अंदर भी सबस्ट्रेट है तब भी हम बहुत स्मॉल क्वांटिटी के अंदर अगर हम एंजाइम लेते हैं तो भी वहाँ पर जो वो रिएक्शन हो जाएगी। Coenzyme theory, enzyme collision theory या फिर इंड्यूस्ड फिट थ्योरी या फिर लॉक एंड की थ्योरी। तो ये जो है वो प्रपोज जो है, ये जो कंसेप्ट है वो एक्सप्लेन जो थ्योरी करती है वो है लॉक एंड की थ्योरी। अब ये जो लॉक एंड की थ्योरी है जो वो प्रपोज की गई थी एमिल फिशन के द्वारा, और यहाँ पर ये क्या बताया गया कि जो सबस्ट्रेट और एंजाइम होते हैं ना वो कुछ इस तरह से फिट होते हैं जैसे लॉक एंड की, तो इस टाइप से इसको बताया गया था, एक्सप्लेन किया गया था, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। एक बार आगे बढ़ने से पहले अगर आपको Biology के सभी चैप्टर के इस टाइप के नोट्स चाहिए जहाँ पर ये मेंशन किया हो कि किस लाइन से किस ईयर में क्वेश्चन आ चुका है, जैसे पॉलीसैकेराइड में यहाँ से NEET 2018 में, यहाँ से NEET 2013, 15, इस टाइप के आपको सभी चैप्टर्स के Biology और Chemistry के नोट्स चाहिए तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट जो है वो हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में बोला गया the component present in both nucleotide and nucleoside are, यानी कौन से कंपोनेंट होते हैं जो न्यूक्लियोटाइड में भी मिलेंगे और न्यूक्लियोसाइड में भी मिलेंगे। शुगर, फॉस्फेट, नाइट्रोजन बेस और बोथ ए एंड सी। तो जो आपका फॉस्फेट ग्रुप होता है वो केवल न्यूक्लियोटाइड में मिलता है, बट जो आपका शुगर और नाइट्रोजन बेस है वो दोनों के अंदर ही मिलता है। तो बोथ ए एंड सी हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो सिक्स है, यहाँ पे बोला गया cellulose is a polymer of, cellulose किसका पॉलीमर है? अल्फा ग्लूकोज का, अल्फा फ्रक्टोज का, बीटा ग्लूकोज का या फिर बीटा फ्रक्टोज का। तो जो आपका सेलुलोज होता है वो होमोपॉलीमर होता है, मतलब एक ही सेम ही कंपाउंड के वहां पर होते हैं पॉलीसेक्राइड, तो इसको बोलते हैं होमोपॉलीसेक्राइड। और वहां पे हमें मिलता है कौन सा, बीटा ग्लूकोज। तो हमारा जो आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो सेवन्थ है, यहाँ पे बोला गया सेलेक्ट द रॉन्ग स्टेटमेंट, हमें यहाँ पर रॉन्ग स्टेटमेंट बतानी है। सबसे पहले लिखा गया था building blocks of lipids are amino acid. Second में लिखा गया majority of the enzyme contain a non protein part called the prosthetic group. C में लिखा गया है the thylakoid are arranged one above the other like a stack of coin forming a granum. And option D में लिखा गया crossing over occurs at pachytene stage of the meiosis one. तो जी हाँ, पैकाइटिन के अंदर ही क्रॉसिंग ओवर होती है मियोसिस वन। इससे नेक्स्ट चैप्टर हमारा उसी के क्वेश्चन आएंगे। फिर हमारा थाइलेकोइड अरेंज वो ग्रेनम बनाता है, ये भी बिल्कुल सही है। Majority of the enzyme contain a non protein part called the prosthetic group, ये भी सही है। The building block of lipids are amino acid.
जी नहीं, building blocks of proteins are जो होते हैं वो अमीनो एसिड जो होते हैं वो प्रोटीन बनाते हैं, लिपिड्स नहीं बनाते। लिपिड्स जो होते हैं वो एस्टर होते हैं फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल के। तो ये जो लिखा हुआ है रॉन्ग स्टेटमेंट लिखा हुआ है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। Which of the following statement regarding enzyme inhibition is correct, यानी एंजाइम इनहिबिशन के लिए कौन सी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट लिखी गई है। फर्स्ट है non competitive inhibition of an enzyme can be overcome by adding large amount of the substrate. Second लिखा गया है competitive inhibition is seen when a substrate compete with an enzyme for binding site. C लिखा गया competition inhibition is seen when the substrate and inhibitor compete for an active site. And option D लिखा गया non competitive inhibitor often bind to the enzyme irreversibly. हमसे यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया, non competing inhibition of enzyme can be overcome by adding large. जब नॉन कंपीटिंग है तो वहाँ पे आप कितना भी ज़्यादा ऐड कर लो उससे कुछ नहीं। Competition inhibition is seen when a substrate compete with an enzyme for binding site. Competition inhibition ये बोल रहा है जब सबस्ट्रेट जो वो कंपीट कर रहा है एंजाइम के साथ में, ऐसा नहीं है सबस्ट्रेट जो है वो एंजाइम के साथ में क्यों कंपीट करेगा। Competition inhibition seen when the substrate and the inhibitor, अगर वहां पर इनहिबिटर है वो कंपीट कर रहा है एक्टिव साइट के लिए सबस्ट्रेट के साथ में, तब यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि हाँ वहाँ पर कंपटीशन इनहिबिशन है। तो वहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में पूछा गया which of the following option correctly identify the structure of sugar given below. तो यहाँ पर ये डायग्राम दिया गया ए एंड बी, हमें बताना है कि ये किस चीज़ के डायग्राम है। यहाँ पे बोला गया ए जो है वो आपका ग्लूकोज हो सकता है, डीऑक्सीराइबोज हो सकता है या फिर आपका राइबोज हो सकता है। सेकंड में बोला गया बी वाला आपका राइबोज हो सकता है, ग्लूकोज हो सकता है या फिर फ्रक्टोज हो सकता है। तो ये जो ए वाला डायग्राम दिया हुआ दिया हुआ है डीऑक्सीराइबोज का, और बी वाला जो दिया हुआ है वो दिया हुआ हमारा ग्लूकोज का। तो हमारा आंसर आएगा यहाँ पे ऑप्शन बी। ये आपकी Chemistry की ncert जो है ओके, उसके अंदर बायोमोलिक्यूल वाला चैप्टर भी आप एक बार जरूर देख लेना। ओके, नेक्स्ट जो है वो हम क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। एनाबॉलिज्म is an, जो एनाबॉलिज्म है वो किस टाइप का प्रोसेस है, एंडरगोनिक प्रोसेस है, एक्सरगोनिक प्रोसेस है, बाई डायरेक्शनल प्रोसेस है या फिर डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस है। अब ये क्या होते हैं, एंडरगोनिक या फिर एक्सरगोनिक प्रोसेस। एंडरगोनिक प्रोसेस वो होता है जहाँ पे प्रोडक्ट जो है वो आपका, जैसे होता क्या है, यहाँ पे रिएक्टेंट है, यहाँ पे बनता है प्रोडक्ट, ये रिएक्शन चलती है। अगर प्रोडक्ट के पास में जो एनर्जी है वो ज़्यादा है एज कंपेयर टू रिएक्टेंट, तो उसको हम बोलते हैं एंडरगोनिक प्रोसेस। ओके, और अगर इसका रिवर्स है यानी जो आपका रिएक्टेंट है उसके पास ज़्यादा एनर्जी है तो हम उसको बोलते हैं क्या, एक्सरगोनिक प्रोसेस। तो यहाँ पर जो एनाबॉलिज्म होता है, एनाबॉलिज्म के अंदर क्या होता है कि यहाँ पर जो आपके प्रोडक्ट होते हैं उसके पास ज़्यादा एनर्जी होती है एज कंपेयर टू रिएक्टेंट, तो इसलिए इस प्रोसेस को हम बोलते हैं एंडरगोनिक प्रोसेस। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हम जो क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। The elementary sulphur is present in, तो एलिमेंट्री सल्फर जो किस में प्रेजेंट होगी, तो यहाँ पे दिया गया है valine, lysine, cysteine, tryptophan, glutamic acid, aspartic acid, citrulline, methionine and glutamic acid या फिर होमोसिस्टीन, सिस्टीन एंड मिथियोनिन। तो कौन सा अमीनो एसिड है जिसके अंदर सल्फर मिलता है? तो एक तो सिस्टीन में मिलता है, लाइसिन, वैलिन, ट्रिप्टोफैन, ग्लूटामिक, और सेकंड हमें मिलता है मिथियोनिन में। तो सिस्टीन एंड मिथियोनिन जो होता है, जैसे होमोसिस्टीन, सिस्टीन और मिथियोनिन, इसके अंदर हमें जो अमीनो एसिड होते हैं वहाँ पे सल्फर मिलता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो ट्वेल्थ है।
According to the double helix model the backbone of DNA is formed by. Double helix model के अकॉर्डिंग जो है वो बैकबोन ऑफ डीएनए कौन बनाता है? Sugar and phosphate, sugar and nitrogen base, nitrogen base sugar या फिर फॉस्फेट या फिर phosphate and nitrogen. Nitrogen base जो होता है वो आपके मिडिल पोर्शन में होता है, बैकबोन में नहीं होता है। तो नाइट्रोजन बेस वाले तो सारे ऑप्शन हट जाएंगे, शुगर और फॉस्फेट जो होता है वो दोनों मिलकर बैकबोन बनाते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं। Triglyceride are fatty acid ester of glycerol which are formed by the esterification of dash molecule of fatty acid and dash molecule of glycerol. यानी मैं बताना है जब ट्राइग्लिसराइड ऑफ फैटी एसिड बनता है ग्लिसरॉल में तो वहां पे एस्ट्रिफिकेशन में कितने मॉलिक्यूल फैटी एसिड के होते हैं और कितने ग्लिसरॉल के होते हैं। यहाँ पे बोला गया one fatty acid two glycerol, one fatty acid three glycerol या फिर three fatty acid one glycerol या फिर two fatty acid one glycerol. तो एक्चुअल में यहाँ पे जो मॉलिक्यूल होते हैं वो होते हैं आपके थ्री फैटी एसिड के एंड वन जो होता है वो ग्लिसरॉल का होता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट जो है वो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लेते हैं। Hydrolysis of nucleic acid yields. जो हाइड्रोलाइसिस ऑफ न्यूक्लिक एसिड होगा तो वहाँ पे क्या क्या चीज़ें बनेगी। अगर हम न्यूक्लिक एसिड को करें, यहाँ पे न्यूक्लियोसाइड या न्यूक्लियोटाइड की बात नहीं करें, वो दोनों ही आते हैं। तो only sugar, phosphoric acid only, nitrogen base only या फिर नाइट्रोजन बेस, शुगर और फॉस्फेट तीनों। तो न्यूक्लिक एसिड को जब कंप्लीटली हम हाइड्रोलाइज कर देंगे तीनों ही निकलेगा वहाँ पे नाइट्रोजन बेस, शुगर और फॉस्फेट, तो हमारा जो आंसर आएगा वो बनेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टीन है, डीएनए डिफर फ्रॉम आरएनए। जो डीएनए होता है वो आरएनए से डिफर होता है किस बेस पे? In the nature of sugar alone, in the nature of purine alone, in the nature of sugar and pyrimidine या फिर नन ऑफ दीज। तो सबसे पहले तो शुगर एलोन तो नहीं हो सकता, हाँ वहाँ पे राइबोज होती है आरएनए में और डीएनए में डीऑक्सीराइबोज होती है, तो नेचर ऑफ शुगर तो डिपेंड करता है। अब प्यूराइन तो सब में सेम होता है, प्यूराइन आपका एडेनाइन जुनाइन सब में सेम होता है, चाहे वो आरएनए और डीएनए, पर पैरामिडिन में अलग होता है। आरएनए में आपका यूरिडीन होता है, वहाँ पे थाइमिन होता है, तो यहाँ पर ये जो चीज़ है वो गलत है। तो यहाँ पर ये आ जाएगा कि in the nature of sugar और पायरिमिडिन के बेस पे डीएनए और आरएनए डिफरेंट होते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख लेते हैं। Strand of DNA are bonded by. जो स्ट्रैंड ऑफ डीएनए होते हैं वो किसके द्वारा बॉन्ड होते हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा, कार्बन बॉन्ड, ऑक्सीजन बॉन्ड या फिर नाइट्रोजन बॉन्ड। तो ये जो होते हैं वो हाइड्रोजन बॉन्ड के अंदर होते हैं। जैसे आपके दो बेस पेयर बनते हैं ना, A T and G C, यानी एडिनाइन थाइमिन के साथ में और जिटिनाइन जो है साइनिन के साथ में, जुएनाइन जो है वो साइटोसिन के साथ में। तो यहाँ पे यहाँ पे दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, यहाँ पे थ्री, तो हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट जो है वो हम क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लेते हैं। In DNA molecule which of the following base pair is present. DNA molecule के अंदर कौन सा बेस पेयर हमें मिलेगा? Cytosine adenine, adenine thymine, adenine guanine या फिर साइटोसिन थाइमिन। तो हमने बात की थी कि अभी अभी ए टी और जी सी ये दो जो होते हैं वो बेस पेयर होते हैं। अब ए टी यहाँ पर साइटोसिन की जगह अगर आपका थाइमिन होता तो ये गलत हो, तो सही होता है। एडिनाइन थाइमिन ये वाला जो है वो बेस पेयर बनाता है। एडिनाइन जुएनाइन जी नहीं, एडिनाइन के साथ में थाइमिन बनता है। सिस्टोसिन थाइमिन जी नहीं, सिस्टोसिन के साथ में जुएनाइन आता है तब बनता है। तो हमारा आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो एटीन देख लेते हैं।
Among the following food item which one has the highest amount of carbohydrate. ये मैक्सिमम स्टूडेंट का गलत हो सकता है, ऐसा क्वेश्चन जो वो आने की संभावना बहुत ही कम है, इस टाइप का क्वेश्चन नहीं आता, बट फिर भी देख लेते हैं क्योंकि ये एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पे है, तो ऐसा क्वेश्चन कभी आ भी जाए तो भी अच्छी बात हमारा हो जाएगा। तो हमसे पूछा कि मोस्ट ऑफ द टाइम सबसे हाईएस्ट कार्बोहाइड्रेट किसमें मिलेगा, एप्पल में, बनाना में, कैबेज में या फिर पी में। तो सबसे पहले बात करते हैं एप्पल में। एप्पल में जो होता है वो 10.8% आपका कार्बोहाइड्रेट होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बनाना की, तो वहाँ पर 20.4% होता है, अप्रोक्सीमेटली डबल हो जाता है। कैबेज की बात करें तो यहाँ पर केवल 8.5% कार्बोहाइड्रेट होता है और पी में मोस्टली जो होता है वो आपके प्रोटीन्स होती हैं, कार्बोहाइड्रेट बहुत ही कम होता है। अब हमसे पूछा गया कि वजह हाईएस्ट अमाउंट तो हमारा बनाना में निकल के आता है, तो हमारा आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन नंबर है 19, यहाँ पे बोला गया given structural formula is correctly identified along with its related function by which of the following option. तो यहाँ पर ही हमें डायग्राम दिया हुआ है ncert बेस्ड वाला और हमें बताना है कि ये इसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूट क्या है और इसका फंक्शन क्या है। तो यहाँ पर ये बोला गया कि ये जो डायग्राम है वो कोलेस्ट्रॉल का है, a component of the animal cell membrane, यानी ये सेल मेम्ब्रेन का एक कंपोनेंट हो सकता है। सेकंड में बोला गया कि ये जो डायग्राम है वो लेसिथिन का है और component of the cell membrane, और ये भी सेल मेम्ब्रेन का कंपोनेंट हो सकता है। ऑप्शन सी में दिया गया कि ये ट्राइग्लिसराइड है जो कि एक एनर्जी सोर्स है, और ऑप्शन डी में दिया गया कि ये एडिनोसाइन का डायग्राम दिया गया है जो कि कंपोनेंट है आपका न्यूक्लिक एसिड का। तो डायग्राम एक बार फिर से देख लेते हैं। ये जो डायग्राम प्योर ncert बेस्ड है ये कोलेस्ट्रॉल का है, तो कोलेस्ट्रॉल तो और कहीं लिखा भी नहीं और ये कंपोनेंट होता भी है सेल मेम्ब्रेन का, तो जो हमारा आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन नंबर 20 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 हमारा non protein part of enzyme is known as. तो अभी ये हम एक फिल इन द ब्लैंक्स में करके भी आते हैं शायद। तो यहाँ पर हमसे पूछा कि नॉन प्रोटीन पार्ट कौन सा होगा एंजाइम का, holo enzyme, apo enzyme, co enzyme या फिर ऑल ऑफ दीज। तो यहाँ पर जो आपका नॉन प्रोटीन पार्ट होता है वो होता है को एंजाइम, और ये जो को एंजाइम होता है वो लूजली अटैच होता है। ओके, नेक्स्ट हम जो वो क्वेश्चन नंबर 21 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा 21 में बोला गया एंजाइम एक्ट्स बाय, तो जो एक एंजाइम करता है, एक्ट, एक्ट करता है, तो वो क्या काम करता है। सबसे पहले गया reducing the energy of activation, increasing the energy of activation, या फिर डिक्रीजिंग द पीएच या फिर increasing the pH. Enzyme pH increase decrease नहीं करता है, ये आपकी जो एक्टिवेशन एनर्जी होती है उसको रिड्यूस करता है, उसको इंक्रीज भी नहीं करता है। तो हमारा जो आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट जो है वो हमारा क्वेश्चन नंबर 22 देख लेते हैं। The enzyme activity can be completely stopped by, तो ऐसी कौन सी एक्टिविटी है जिसके द्वारा जो एंजाइम एक्टिविटी है वो कंप्लीटली स्टॉप हो सकती है। Removing its product as fast as it is formed, या फिर डबलिंग इट्स कंसंट्रेशन, या फिर डिक्रीजिंग इट्स कंसंट्रेशन, या फिर ब्लॉकिंग इट्स एक्टिव साइट। तो प्रोडक्ट जितना बन रहा है उसको अगर रिमूव भी करें तो इससे एंजाइम की जो एक्टिव साइट है उसको कुछ भी नहीं होने वाला, वहाँ पे वो स्टॉप नहीं होने वाला है। अगर कंसंट्रेशन डबल कर दें तो वो बिल्कुल भी नहीं होगा, कम करें बिल्कुल भी नहीं होगा, बट जो क्योंकि एंजाइम्स मेनली जो फंक्शन ही करता है वो उसकी एक्टिव साइट के करता है, और अगर एक्टिव साइट ही ब्लॉक हो गई तो वहाँ पर उसका काम भी स्टॉप हो जाएगा। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 23 है, term ase is used for, जो ए एस ई एज जो टर्म होती है वो किस लिए यूज की जाती है? Classification of enzyme, enzyme with special function या फिर नोमेनक्लेचर ऑफ एंजाइम या फिर ऑल ऑफ दीज। तो एज जो होती है वो जनरली हम यूज करते हैं एंजाइम के सफिक्स में, सफिक्स में ज़्यादातर एज आता है। ओके, तो यहाँ पर जो आपका नोमेनक्लेचर ऑफ एंजाइम होता है उसके अंदर यूज किया जाता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन हमारा 24 है, यहाँ पे बोला गया an unknown liquid collected from a sample of peas is added to a beaker of water and vigorously shaken. यानी ये बोल रहा है कि पीस से हम कुछ एक अननोन लिक्विड निकालते हैं, फिर उसको वाटर के बीकर के अंदर डालते हैं और उसको पूरी तरह से बहुत अच्छी तरह से शेक करते हैं। After a few minutes water and the unknown liquid, मतलब वाटर और जो एक अननोन लिक्विड जो हमने निकाला है पीस से, मेड टू सेपरेट लेयर, तो वो दोनों दो अलग अलग लेयर बना लेते हैं। तो which class of biomolecule does the unknown liquid most likely to belong, तो जो अननोन लिक्विड है जिसके बारे में हमें नहीं पता है वो कौन सा हो सकता है जो कि अलग लेयर बना रहा है वाटर के साथ में जब उसको शेक किया जाता है। पॉलीसेकेराइड हो सकता है, प्रोटीन हो सकता है, लिपिड हो सकता है या फिर एंजाइम हो सकता है। तो यहाँ पर जो आपका वाटर होता है वो आपका पोलर मॉलिक्यूल होता है। ओके, तो यहाँ पर जो नॉन पोलर मॉलिक्यूल अगर कोई होगा तो वो आपका एक अलग लेयर बनाएगा। अब यहाँ पर लिपिड्स जो होता है वो एक नॉन पोलर लेयर होता है और ये हाइड्रोफोबिक भी होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, ये हाइड्रोफोबिक भी होता है। और इसके अलावा क्या है कि ये जो वाटर होता है उससे काफ़ी लाइटर होता है वेट के अंदर, तो ये क्या होगा, आसानी से ऊपर आ जाएगा। जैसे ऑयल वगैरह होते हैं वो आसानी से ऊपर आ जाते हैं, वैसे लिपिड्स आपका बहुत आसानी से ऊपर आ जाएगा, उसकी वजह से एक लेयर बना लेगा अलग से। तो पीस के अंदर जो लिपिड्स है उसकी वजह से वो उसको अगर चेक करें वहाँ से निकाल के उस लिक्विड को, तो वो वहाँ पे बना लेते हैं। यहाँ पे हमारा आंसर आएगा लिपिड्स। ओके, नेक्स्ट जो वो क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं। एंजाइम डीनेचुरेट, एंजाइम जो वो कब डीनेचुरेट होते हैं? At very low temperature, during chemical reaction, at very high temperature या फिर बिलो फ्रीजिंग पॉइंट। तो अगर बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर है तो वो इनएक्टिव हो जाते हैं, डीनेचुरेशन नहीं होते हैं, इनएक्टिव हो जाते हैं एंजाइम। बट अगर बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर है तो वो डीनेचुरेट हो जाएंगे, तो हमारा आंसर आएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो 26 है, a typical fat molecule is made up of. अगर एक टिपिकल फैट मॉलिक्यूल ले तो वो किस चीज़ से बनता है, मतलब कितने उसमें ग्लिसरॉल होंगे और कितने फैटी एसिड होंगे। फर्स्ट दिया गया 3 glycerol molecule and 1 fatty acid molecule. Second बोला गया 1 glycerol and 3 fatty acid molecule. C बोला गया 1 glycerol and 1 fatty acid molecule and D बोला गया 3 glycerol and 3 fatty acid molecule. तो यहाँ पर होता है कि जो एक टिपिकल फैट मॉलिक्यूल होता है उसमें 1 ग्लिसरॉल होता है, ओके, 3 ग्लिसरॉल नहीं होते हैं, और वहाँ पर 3 फैटी एसिड होते हैं, 1 फैटी एसिड नहीं होता। तो जो हमारा आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट जो वो क्वेश्चन नंबर 27 देख लेते हैं। Which of the following statement about amino acid is incorrect. हमसे पूछा गया कि कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो सकती है।
फर्स्ट है essential amino acid are not synthesized in the body, therefore have to be provided in the diet. Second है leucine, isoleucine, lysine, valine are essential amino acid. Third statement है cysteine and methionine are sulphur containing amino acid. ये देखो हमने पहले भी किया था, ऑप्शन आया था सल्फर वाला, तो सिस्टीन और मिथ्योनिन यहाँ पे लिखा भी है। एंड डी है lysine and arginine are acidic amino acid. तो यहाँ से आपको बता दूं कि इस टाइप का क्वेश्चन NEET में भी आ चुका है और 2020 क्वेश्चन NEET 2020 में भी आ चुका है। तो जो आपका लाइसिन और आर्जिनिन है ना, वो एसिडिक अमीनो एसिड नहीं है, वो जैसे एस्पार्टिक एसिड वगैरह, ये आपके बेसिक अमीनो एसिड है। जो आपका लाइसिन और आर्जिनिन जो है वो बेसिक अमीनो एसिड है, एसिडिक नहीं है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, क्योंकि हमसे रॉन्ग स्टेटमेंट इनकरेक्ट पूछा गया है। ओके, नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन नंबर हम 28 देख लेते हैं। Which of the following is a saturated fatty acid. इनमें से कौन सा एक सैचुरेटेड फैटी एसिड है? Oleic acid, linoleic acid, arachidonic acid या फिर पाल्मिटिक एसिड। तो हमसे पूछा गया सैचुरेटेड फैटी एसिड कौन सा है, तो जो आपका पाल्मिटिक एसिड है वो एक सैचुरेटेड है, बाकी अनसैचुरेटेड। ओके, नेक्स्ट हमारा जो वो क्वेश्चन नंबर 29 है, हमसे पूछा गया है fill in the blanks in a DNA molecule, यानी एक डीएनए मॉलिक्यूल है, the phosphate group is attach to the, जो फॉस्फेट ग्रुप है वो किससे अटैच होगा कार्बन, तो 5 5 या फिर 3 3 ऑप्शन देखिए। Second of the sugar residue of its own nucleotide and dash carbon of the sugar residue to the next nucleotide by the bonds, और किस कार्बन से जो वो अगला न्यूक्लियोटाइड अटैच होगा और कौन सा बॉन्ड होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं फॉस्फेट ग्रुप की। तो फॉस्फेट ग्रुप जो होता है वो पेंटोज फिफ्थ कार्बन से अटैच होता है। कौन से कार्बन से? फिफ्थ कार्बन से, तो थर्ड कार्बन से अटैच नहीं होता, ये दो ऑप्शन गलत हो जाएंगे। अब जो दूसरा न्यूक्लियोटाइड होता है वो हमेशा थर्ड कार्बन से अटैच होता है, यहाँ पर तो ये बिल्कुल सेम है, बट जो इनके बीच में बॉन्ड होता है वो ग्लाइकोसाइडिक नहीं होता, वो होता है फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड होता है? फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड होता है। अगर केवल फॉस्फेट अटैच हो रहा है तो फॉस्फोएस्टर होता है, बट यहाँ पर दो हटा के जाता है तो फॉस्फोडाइएस्टर यहाँ पे बॉन्ड होता है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन हमारा question number 30, which of the following is an incorrect match, यानी हमें बताना है कि इनमें से इनकरेक्ट मैच कौन सा दिया गया है। फर्स्ट देखते हैं, यहाँ पे बोला गया प्यूराइन जो वो आपके एडिनाइन जुनाइन है, पायरिमिडिन में बोला गया सिस्टीन थाइमिन है, थर्ड में बोला गया स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड में बोला गया इन्यूलिन है, और फोर्थ में स्टोरेज पॉलीसेकेराइड में बोला गया स्टार्च है। तो हमसे बताना कि कौन सा गलत है, फर्स्ट वाला, सेकंड वाला, थर्ड वाला या फोर्थ वाला। तो यहाँ पर देखिए जो स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड होते हैं, कौन से जो स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड होते हैं वो होते हैं आपके सेलुलोज काइटिन। सेलुलोज काइटिन और स्टार्च वगैरह जो होते हैं वो तो स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड होते हैं, बट इन्यूलिन जो होता है वो आपका डी फ्रक्टोज का पॉलीमर होता है। ओके, और ये आपका स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड के अंदर नहीं आता, जो थर्ड वाला दिया वो गलत है, तो थर्ड वाला हमारा ये गलत है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। तो ये सब कुछ था इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।